नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष कुमार। हमारे TIGGA चैनल में आप सबका स्वागत है। चलिए सवाल करके देखते हैं, पूरा वीडियो को देखिए। निश्चित समाकलन का ये तीन सवाल है, पूरा वीडियो को देखिए, आसानी से समझ में आएगा। इसी में खंडशः समाकलन को भी समझेंगे, पूरा वीडियो को देखिए। निश्चित समाकलन ये जैसे कि सवाल है, पहला क्वेश्चन, दूसरा और तीसरा। पहला समाकलन लिमिट एक से जीरो यानी कि डी बटे वन प्लस एक्स वर्ग, हमें इसी को समाकलन से हल करना रहता है, या तो खंडशः समाकलन या तो अवकलन। इसी को हल करके आसानी से ये लिमिट को, लिमिट का अप्लाई कर देना रहता है। ये बहुत ही आसान है, पूरा वीडियो को देखिए। यहाँ पर पहला को हल करेंगे, हल हल समाकलन लिमिट वन जीरो, इसको आप लिख सकते हैं एक बटे वन प्लस एक्स वर्ग डी एक्स। अब इसके एक बटे वन प्लस एक्स वर्ग का समाकलन टेन इनवर्स होता है, आप जानते हैं, तो लिख लीजिए बराबर कोष्टक लगा के टेन इनवर्स एक्स होता है। ये देखिए, ये लिमिट को लगा दीजिए वन और जीरो, इस प्रकार से वन और जीरो लगा दिए। अब एक बार x के स्थान पर एक रखिए और ऋण लगा करके जीरो को रख दीजिए, बराबर टेन इनवर्स एक ऋण लगा करके टेन इनवर्स एक्स के स्थान पर जीरो। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हल होता है। अब टेन इनवर्स एक का मान पाई बटे चार होता है और टेन इनवर्स जीरो का मान जीरो होता है, बराबर इसका आंसर पाई बटे चार, ये है आंसर। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं। और दूसरा सवाल, दूसरा सवाल देख लीजिए, समाकलन पाई जीरो डी एक्स बटे एक धन साइन एक्स है, एक धन साइन एक्स, इसे भी आप एक बटे वन प्लस साइन एक्स कर सकते हैं, बराबर लिख लीजिए बराबर। हल में समाकलन एक बटे पाई और ये लिमिट को पाई और ज़ीरो लिखते जाइए, एक बटे एक धन साइन एक्स, ये हमने कर दिया। अब पिछले कक्षाओं में आप पढ़े होंगे, वीडियो भी बना है हमारे इस चैनल में, इसका चिन्ह को माइनस करके ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए। इसीलिए कहते हैं पिछले कक्षाओं का याद करते जाइए, जानते जाइए। ये देखिए, ये टेंथ का सवाल इस तरह का किए हैं, वन माइनस साइन एक्स, ऊपर नीचे करके गुणा कर दीजिए और ये कोष्टक लगा दीजिए इधर भी, और डी एक्स ये रहा। अब समाकलन पाई ज़ीरो, अब इसका वन माइनस साइन एक्स होगा। अब इसको जानते हैं वन प्लस साइन एक्स और वन माइनस साइन एक्स क्या होगा, एक वर्ग धन साइन वर्ग एक्स, एक का वर्ग एक ही, एक ही लिखिए, एक ऋण होगा, एक ऋण साइन वर्ग एक्स। इसको भी देख लीजिएगा पिछला वीडियो में, ये देखिए दिखाई नहीं दे रहा था तो इसको हमने वन माइनस साइन एक्स लिखा और इसका एक वर्ग ऋण साइन वर्ग एक्स इस तरह से लिख सकते हैं, बताया गया है पिछले वीडियो में। वर्ग है तो एक ही लिख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से डी एक्स लिख दीजिए यहां पर, डी एक्स अब बराबर समाकलन pi zero, pi zero, pi zero लगा दिए, बरा one minus sine x, one minus sine वर्ग एक्स का कॉस वर्ग एक्स होता है, कॉस वर्ग एक्स इस तरह से होता है, कॉस वर्ग एक्स डी एक्स, कॉस वर्ग एक्स डी एक्स। अब बराबर इधर ही हल करते हैं, बराबर समाकलन पाई और जीरो, इसको अलग अलग एक बटे कॉस वर्ग एक्स ऋण साइन एक्स बटे कॉस वर्ग एक्स कर दीजिए। तो हम यहां पर करते हैं कोष्टक लगा के एक बटे कॉस वर्ग एक्स, ये कॉस वर्ग एक्स और ये ऋण है ना, ये दोनों में बटे में है, एक बटे में भी कॉस वर्ग एक्स है और साइन एक्स बटे भी कॉस वर्ग एक्स है। ये ऋण को लगा लीजिए, ऋण साइन एक्स बटे कास वर्ग एक्स, इस तरह से ये हो गया। अब इसको, इसका समाकलन हो जाता है एक बटे कॉस वर्ग एक्स का सेक वर्ग एक्स लिख लीजिए, सेक वर्ग एक्स इस तरह से। अब ऋण, ये ऋण है, इसका साइन एक्स बटे कॉस वर्ग एक्स का टेन एक्स सेक एक्स होता है, लिख लीजिए tan x sec x d x, ऐसे कोष्टक कर दीजिए, कर सकते हैं इस तरह से डी एक्स। अब देखिए यहाँ पर देख लीजिए ये डबल है, प्लस में है, ये वर्ग कैंसिल हो जाएगा और ये सेक एक्स बराबर टेन एक्स को पहले लिखिए, टेन एक्स, टेन एक्स और ये अप्लाई कर दीजिए लिमिट पाई और जीरो, माइनस लगा दीजिए, माइनस करके सेक एक्स और लिमिट लगा दीजिए पाई और जीरो, इस तरह से। अब यहाँ पर एक्स के स्थान पर रखते जाइए, टेन लिखिए, टेन एक्स के स्थान पर पाई, फिर माइनस लगा के माइनस कर दिए तो टेन ये जीरो, इस तरह से। और ये माइनस है तो माइनस कर दीजिए सेक पाई ऋण सेक जीरो, इस तरह से बहुत ही आसानी से बनता है। अब बराबर टेन पाई का मान जीरो और टेन जीरो का जीरो, टेन जीरो का जीरो ऋण सेक पाई का मान माइनस वन और ये माइनस वन होगा, तो बराबर ये माइनस टू तो प्लस टू हो जाएगा, जीरो धन दो बराबर दो आंसर, यही आंसर है ये दो। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं। और आगे तीसरा सवाल देखिए, तीसरा सवाल पूरा वीडियो को देखिए। तीसरा सवाल है ये समाकलन पाई बटे दो जीरो, ये डबल फलन है, दो फलन है, एक्स वर्ग साइन एक्स, इसे खंडशः समाकलन से हल कर लेंगे। ये खंडशः समाकलन है कैसे है इसको जानने के लिए आप जो है यहाँ पर देख लीजिए एक्स वर्ग है और साइन एक्स, एक्स का डबल है यहाँ पर, जैसे कि टू एक्स रहेगा तो ये प्रथम फलन द्वितीय फलन ये नहीं होगा, ये आसानी से पहचान सकते हैं। एक्स हमेशा जो है लगभग डबल रहता है, या तो और भी इसके जगह में इस क्वालिटी का अलग रहे वो अलग हो सकता है, लेकिन अधिकतर एक्स है।
एक्स वाई जेड ये सब हो सकता है, लेकिन एक्स अधिकतर है। इसको समझ लीजिए कि डबल एक्स है, ये जो है खंडशः समाकलन से हल करेंगे। इसको मान लीजिए फर्स्ट फलन और इसको सेकंड फलन, जो एकदम सरल लगे आपको, जिसका समाकलन जैसे साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होता है, हमको सरल लगे, उसको जो है आप द्वितीय फलन मान लीजिए। वैसे अधिकतर जो है प्रथम फलन को ही प्रथम फलन माना जाता है। चलिए हल करते हैं, समय ना गंवाते हुए। इसका सूत्र आप जानते हैं, मेरा पिछला वीडियो में बताया गया है, देख लीजिए, अभी भी देख लीजिए सूत्र को। ये देखिए, इस सूत्र का उपयोग कर लीजिए। देख लीजिए, सूत्र है प्रथम फलन समाकलन द्वितीय फलन dx समाकलन कोष्टक d by D x, प्रथम फलन का d by D x लिखना है, निकालना है, समाकलन द्वितीय फलन dx, इस सूत्र को नोट कर लीजिए। चलिए जानते हैं, इसी सूत्र से हल कीजिए। प्रथम फलन, प्रथम, प्रथम फलन एक्स वर्ग है, समाकलन द्वितीय फलन साइन एक्स डी एक्स ऋण समाकलन, और ये बड़ा कोष्टक लगा दीजिए, डी बाई डी एक्स प्रथम फलन का, यानी कि एक्स वर्ग का, एक्स वर्ग का और समाकलन द्वितीय फलन यानी कि साइन एक्स, और बड़ा कोष्टक लगा दीजिए ये डी एक्स। यहाँ पर एक कोष्टक का मतलब समझ लीजिए कि इसका तो समाकलन निकालेंगे, समाकलन इसका अवकलन करके पुनः दोनों को गुणा करके जो है पुनः इसका समाकलन, यानी कि समाकलन का समाकलन करना है। इसी को समझना है। ये सब छोटा छोटा चीज को समझेंगे, आसानी से गणित बनेगा। बराबर एक्स वर्ग, इसका समाकलन कर लीजिए, माइनस कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स ऋण इसका d by d x, x वर्ग का डी बाई डी एक्स क्या होता है, समाकलन को समाकलन two x d by d x, x वर्ग का टू एक्स और साइन एक्स का समाकलन माइनस कॉस एक्स, ये लिखे हैं माइनस कॉस एक्स, इस तरह से डी एक्स। ये देखिए, अब ये दो को बाहर निकालना है और ये जो है इसके साथ तो बाहर में एक्स माइनस आता है, एक्स वर्ग कॉस एक्स ऋण, ये दो को बाहर लेंगे तो ऋण और ये ऋण गुणा हो गया प्लस टू प्लस टू समाकलन एक्स और कॉस एक्स डी एक्स, इस तरह से कॉस एक्स डी एक्स। अब यहाँ पर देख लीजिए पुनः जो है ये खंडशः समाकलन से हल करेंगे, इसको प्रथम मान लीजिए और इसको द्वितीय मान लीजिए, इसको इस तरह से। अब इसे लिखते जाइए, इसको जय कहते हूँ माइनस एक्स वर्ग cos x plus two, cos x plus two. अब यहाँ पर कोष्टक लगा के आप हल कीजिए, प्रथम फलन यानी कि एक्स वर्ग, प्रथम फलन एक्स वर्ग, द्वितीय फलन का समाकलन यानी कि कॉस एक्स डी एक्स ऋण कॉस एक्स डी एक्स ऋण समाकलन, कोष्टक लगाइए जैसे हल किए हैं ऐसा ही, डी बाई डी एक्स प्रथम फलन यानी कि एक्स और द्वितीय फलन का समाकलन ये कॉस एक्स इस तरह से, और ये बड़ा कोष्टक लगाइए डी एक्स, ये हुआ इस प्रकार से। अब इसको पुनः लिख लीजिए, एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो, एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो। अब इसका अलग से कलर में हल कर लेते हैं, लिख लेते हैं एक्स, एक्स वर्ग नहीं है, सॉरी एक्स वर्ग नहीं है, एक्स, एक्स कॉस एक्स का समाकलन साइन एक्स होता है, साइन एक्स कॉस एक्स का समाकलन साइन एक्स ऋण, ये समाकलन इसका डी बाई डी एक्स एक होता है, एक गुणे कॉस एक्स का साइन एक्स, यहाँ पर लिखे हैं साइन एक्स, और इस तरह से डी एक्स ये। अब पुनः इसका समाकलन करना है हमें, तो लिखते जाइए बराबर बराबर एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो x sine x, x sine x, इसका जो है समाकलन हम लेते हैं साइन एक्स का, तो माइनस कॉस एक्स होता है, तो डायरेक्ट डायरेक्ट नहीं लेते हैं, लिखिए लेते हैं माइनस, ये देखिए ये यहाँ पर साइन एक्स होगा, साइन एक्स डी एक्स। अब पुनः एक बार लिख लेते हैं समझने के लिए, बराबर माइनस एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो और ये कोष्टक है, इसी तरह कोष्टक लगा लीजिए, एक्स साइन एक्स ऋण इसका माइनस कॉस एक्स होगा, इसका माइनस कॉस एक्स होगा। अब इसको पुनः लिख लीजिए, बराबर एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो, एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो धन दो, और ये कोष्टक लगा लीजिए यहाँ पर, एक्स साइन एक्स ये माइनस माइनस प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग सीधे जो है दो का गुणा करना था हमें, लेकिन यहाँ पर प्लस कॉस एक्स, चलिए minus minus plus cos x हो गया। अब ये दो को रख दीजिए बराबर बराबर एक्स वर्ग कॉस एक्स धन दो, कोष्टक है यहाँ पर, इधर भी लगा दीजिए कोष्टक है तो इधर भी ऐसे। अब दो का पूरा गुणा कर दीजिए, दो एक्स साइन एक्स धन टू कॉस एक्स, ये है आंसर। खंडशः समाकलन को इसी तरह हल कर सकते हैं आसानी से और इजी तरीका से। ये आंसर है। अब इसमें सीधा सा लिमिट का उपयोग कर दीजिए। लिमिट क्या है, पाई बटे दो और जीरो है। ये पाई बटे दो और जीरो को x के स्थान पर रखते जाइए, आसानी से हल होगा। तो बराबर ऋण पाई वर्ग बटे चार होगा, यानी कि यहाँ पर वर्ग है ना, तो दो दूनी चार होगा पाई का वर्ग। कॉस पाई बटे दो धन दो पाई बटे दो साइन पाई बटे दो, ये साइन पाई बटे दो धन दो कॉस पाई बटे दो। अब हम क्या करते हैं, माइनस लगा के जीरो को लेते हैं, माइनस लगा के जीरो को लेते हैं तो माइनस तो माइनस जीरो का वर्ग और कास जीरो, इधर ये देख लीजिए दिखाई नहीं दे रहा है तो कास जीरो, कास जीरो यहाँ पर और धन दो गुणित जीरो दो गुड़ी ज़ीरो साइन ज़ीरो, ये साइन ज़ीरो धन दो कास कास ज़ीरो। अब इसका मान रख दीजिए कास कास पाई बटे दो का मान क्या होता है बराबर, देख लीजिए पूरा वीडियो, बराबर माइनस पाई वर्ग, पाई वर्ग बटे चार, पाई वर्ग बटे चार और कॉस पाई बटे दो का मान ज़ीरो होता है, गुणा ज़ीरो धन, इसको ज्यों का त्यों लिख लीजिए पाई बटे दो, साइन साइन पाई बटे दो का मान गुणा एक धन दो, दो और कॉस पाई बटे दो का मान ज़ीरो गुणा ज़ीरो। अब देख लीजिए इस तरह कीजिए, माइनस कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। देखिए यहाँ ज़ीरो से गुणा हुआ है, ये पूरा ज़ीरो होगा और ये भी ज़ीरो होगा, पूरा ये ज़ीरो हो जाएगा, सिर्फ टू कॉस ज़ीरो बचेगा। यहाँ पर लिख लीजिए दो, अवकाश का एक होता है, एक, इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर ये ज़ीरो तो पूरा ज़ीरो हो गया, ज़ीरो से गुणा यानी कि पूरा ज़ीरो, और ये कैंसिल, ये कैंसिल, और ये भी ज़ीरो, तब बचा क्या पाई और एक, पाई एकम पाई गुणा करेंगे तो पाई होगा, और ये माइनस टू, यही जो है आंसर है। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं इजी तरीका से। धन्यवाद।